दोस्तों नमस्कार, मेरा नाम संजय मग्गू है और मौजूद है deshrojana के डिजिटल मीडिया मंच पर। 2024 का जो लोकसभा का चुनाव हुआ, उस चुनाव के अंदर फरीदाबाद लोकसभा में पांच ऐसी विधानसभा सीटें थी जिन्होंने बंपर जीत दी भारतीय जनता पार्टी को। पांच विधानसभा सीटें वो जो थी वो पांचों फरीदाबाद जिले में आती हैं। वो पांच सीटें थी तिगांव, फरीदाबाद, फरीदाबाद एनआईटी, बड़खल और बल्लभगढ़। यानी कि पांच का ऐसा पंच था जिसने कि कृष्णपाल गुर्जर की जीत के लिए एक मजबूत सहारा दिया। अब इन पांचों विधानसभा सीटों पर, क्योंकि अब विधानसभा का चुनाव नजदीक है, अब विधानसभा का चुनाव नजदीक है, अगर कल कोई तारीखों में परिवर्तन ना हुआ तो फिर 1 अक्टूबर को haryana के मतदाता haryana की सरकार का चयन करेंगे, और अगर कोई परिवर्तन भी हुआ तो अगले 5-6 दिन की और छूट मिल जाएगी सरकार को। तो इस लिहाज से माने जो अगला महीना है अक्टूबर के पहले सप्ताह के अंदर haryana का विधानसभा चुनाव हो जाएगा। और जो मैंने आपको बताया फरीदाबाद लोकसभा की 5 सीटें यानी कि 5 का पंच, ये पंच विधानसभा चुनाव में क्या करेगा? haryana के विधानसभा चुनाव में इन पांचों सीटों की बड़ी अहमियत रहेगी और इन पांचों सीटों के साथ में जुड़ा रहेगा फरीदाबाद के नेताओं का मुकद्दर। और इसके साथ एक चीज और जुड़ेगी, वो है कि कृष्णपाल गुर्जर जो केंद्रीय राज्य मंत्री हैं, फरीदाबाद के सांसद हैं, उनकी प्रतिष्ठा। अब राजनीतिक गलियारों में चर्चा इस बात की है कि भारतीय जनता पार्टी में कृष्णपाल गुर्जर के जो टिकटों का वितरण होगा वो उसमें कृष्णपाल गुर्जर की कितनी चलेगी। अगर कृष्णपाल गुर्जर के हिसाब से टिकटें मिलती हैं तो फिर क्या होगा? आपके साथ यहां जोड़ना जरूरी है कि 2019 का जो विधानसभा चुनाव हुआ जिसमें भारतीय जनता पार्टी को haryana में बहुमत नहीं मिला, लेकिन फरीदाबाद लोकसभा ऐसा रहा जिसके अंदर कि 9 विधानसभा सीटों में से 7 का दम दिखाया भारतीय जनता पार्टी ने। और जो 5 सीटें मैं आपको बता रहा हूं, ये इन 5 विधानसभा सीटों में से 4 सीटें भारतीय जनता पार्टी जीती। एक फरीदाबाद एनआईटी की सीट ऐसी रही जहां से कि नीरज शर्मा चुनाव जीत गए congress पार्टी के टिकट पर। इसके अलावा तिगांव से राजेश नागर बने, फरीदाबाद से नरेंद्र गुप्ता विधायक बने, बल्लभगढ़ से मूलचंद बने और बड़खल से सीमा त्रिखा विधायक हुई। अगर 2014 में चलें तो फिर 2014 के विधानसभा चुनाव में जब भाजपा की लहर थी तो उस चुनाव के अंदर इन 5 में से 3 सीट मिली थी बीजेपी को। 2 सीटें लूज हो गई थी, वो थी तिगांव और दूसरी थी फरीदाबाद की एनआईटी। तिगांव से जीते थे congress के ललित नागर 2014 में और एनआईटी से जीत गए थे नगेंद्र भड़ाना इंडियन नेशनल लोकदल के टिकट पर।
उस चुनाव में भी तीन सीटें थीं, दो तो रिपीट हुई थी, यानी कि 19 से पहले 14 में भी थी, बड़खल से सीमा त्रिखा और बल्लभगढ़ से मूलचंद शर्मा, और विपुल गोयल थे उस चुनाव में फरीदाबाद सीट से विधायक। 2024 के विधानसभा चुनाव के लिए क्या चुनाव परिणाम रह सकते हैं, बीजेपी का प्रदर्शन कैसा रहे, congress क्या करे, और ये पांच का पंच, वही लाइन आपसे दोहरा रहा हूं फिर से कि ये पांच का पंच किस तरह से भारतीय जनता पार्टी के लिए आगे बढ़ाए या फिर congress को मजबूती दे, इस बात का निर्णय होगा कि टिकट वितरण किस प्रकार से होता है। अगर मैं आपसे टिकटों की बात करूं तो पहले congress की बात कर लें। congress की जो इन पांच विधानसभा सीटों पर जो मजबूत प्रत्याशी नजर आ रहे हैं, अगर तिगांव की बात करें तो तिगांव में ललित नागर सबसे मजबूत प्रत्याशी दिखाई पड़ते हैं। हालांकि यहां पर रोहित नागर का नाम भी है, यशपाल नागर के जो बेटे हैं, लेकिन मान लें तो दो ही कैंडिडेट, ललित नागर या रोहित नागर, और उनमें मजबूती की बात अगर करेंगे तो फिर ललित नागर का नाम पहले नंबर पर आता है। अगर अगली बात करें फरीदाबाद की बात करें तो फरीदाबाद विधानसभा सीट फरीदाबाद 89, यहां से लखन सिंगला का नाम सबसे मजबूत है। लखन सिंगला पिछला चुनाव यानी कि 2019 का हार गए थे और इस चुनाव में यानी कि 24 के लिए लखन सिंगला का नाम फरीदाबाद 89 पर सबसे मजबूत है बतौर congress कैंडिडेट। अगर एनआईटी की बात करें तो नीरज शर्मा सिटिंग विधायक है, सिटिंग गेटिंग का फॉर्मूला भी चलेगा और नीरज शर्मा सबसे मजबूत कैंडिडेट भी हैं। अगर बड़खल की बात करें तो फिर बड़खल में लगता नहीं है कि विजय प्रताप का कोई तोड़ congress के अंदर हो, यानी कि यहां विजय प्रताप कैंडिडेट फिर से तय हैं, 2019 में भी थे और 2024 के लिए भी हो सकते हैं। बल्लभगढ़ की बात करते हैं तो बल्लभगढ़ में शारदा राठौर का नाम सबसे मजबूत प्रत्याशी के तौर पर लिया जाता है। हालांकि नाम पराग शर्मा का भी है, नाम कुछ नाम कुछ और भी आते हैं, लेकिन शारदा राठौर नंबर वन की कैंडिडेट हैं। तो ये कैंडिडेट तो हुए congress के। ललित नागर तिगांव से आप समझ लीजिए, लखन सिंगला फरीदाबाद 89 से, फरीदाबाद 86 से नीरज शर्मा, बड़खल से विजय प्रताप और बल्लभगढ़ से शारदा राठौर, ये congress के कैंडिडेट। और अगर बात आती है भारतीय जनता पार्टी की, तो भारतीय जनता पार्टी में तिगांव सीट पर राजेश नागर विधायक हैं, लेकिन तिगांव पर दावेदारी कर रहे हैं कृष्णपाल गुर्जर के बेटे देवेंद्र चौधरी। देवेंद्र चौधरी की दावेदारी 2014 में भी थी, 2019 में भी थी। दोनों चुनावों में पार्टी ने टिकट दिया नहीं। 14 में भाजपा यहां से हार गई, चुनाव जीते ललित नागर, और 2019 में यहां से राजेश नागर जीत गए, भाजपा जीत गई, ललित नागर हार गए। देवेंद्र चौधरी का दावा इसलिए यहां मजबूत है कि देवेंद्र चौधरी का जो वार्ड है नगर निगम का, वो इसी विधानसभा में आता है। फरीदाबाद के जो सेक्टर हैं 28, 29, 30, 31, ये सभी इसी विधानसभा में आते हैं। अगर इसके बाद चलें तो तिगांव करम भूमि रही है कृष्णपाल गुर्जर की, 2009 में यहां से विधायक थे। और सबसे महत्वपूर्ण बात यह है कि अगर कृष्णपाल गुर्जर को फ्री हैंड करना हो कि वो फरीदाबाद की सभी नौ की नौ विधानसभाओं में काम कर सकें और फरीदाबाद लोकसभा के बाहर भी उन्हें भेजा जा सके, तो फिर तिगांव से देवेंद्र चौधरी को टिकट देना सबसे बेहतर फैसला हो सकता है। यानी कि देवेंद्र चौधरी भाजपा के मुफीद कैंडिडेट हो सकते हैं जीत के आधार से भी। और दूसरी बात यह है कि क्योंकि कृष्णपाल गुर्जर बड़ा चेहरा है फरीदाबाद लोकसभा का, जितना उनका उपयोग होगा उतना फायदा बीजेपी को मिल सकता है। हालांकि राजेश नागर में भी कमी कैंडिडेट, वो भी बेहतरीन कैंडिडेट हैं, लेकिन क्योंकि फरीदाबाद की नौ सीटों की लड़ाई है इसलिए देवेंद्र चौधरी यहां पर मजबूत माने जाते हैं। और दूसरी बात यह भी है दोस्तों कि अब इस चुनाव में यानी कि 2024 के लिए भारतीय जनता पार्टी में वो जो पुराना निर्णय था कि परिवार के लोगों को टिकट नहीं देना, अब की बार वो रूल फॉलो नहीं किया जा रहा। यानी कि बड़े नेताओं के बेटों को, परिजनों को, स्वजनों को, रिश्तेदारों को टिकट देने की बात अब वहां पर मानी जा चुकी है। अगर मैं अगली सीट की बात करूं तो फिर फरीदाबाद 89, नरेंद्र गुप्ता यहां से विधायक हैं आजकल। 2014 में विधायक यहां पर विपुल गोयल थे, 19 में उनको टिकट नहीं मिला था। अब जो 24 का चुनाव होना है, 24 के चुनाव के लिए यहां पर तीन नाम हैं। सबसे पहला नाम है यहां पर अजय गौड़ का। अजय गौड़ का नाम मैंने आपसे पहला इसलिए कहा कि अजय गौड़ इस समय पूरे जोर शोर से लगे हुए हैं, उनकी पैरवी भी जो है वो बड़े स्तर पर हो रही है, चाहे वो राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ की आरएसएस की बात हो, चाहे कृष्णपाल गुर्जर की, चाहे मनोहर लाल की, मतलब उनके पैरोकार कई स्थानों से सामने हैं। नरेंद्र गुप्ता यहां पर सिटिंग विधायक हैं, तो सिटिंग गेटिंग के फॉर्मूले पर नरेंद्र गुप्ता का नाम आ सकता है। नरेंद्र गुप्ता की आपको एक बात और बताऊं दोस्तों कि उनके साथ में कोई बड़ी एंटी इनकम्बेंसी नहीं है। नरेंद्र गुप्ता के लिए अगर लोगों की कोई शिकायत हो सकती है तो सिर्फ ये हो सकती है कि उनकी मिलनसारिता थोड़ी कम है और थोड़ा सा लोगों से उनका मेलजोल चुनाव के बाद में यानी कि विधायक बनने के बाद कुछ कम रहा। इस लिहाज से आप माने तो नरेंद्र गुप्ता और अजय गौड़ ये दो कैंडिडेट हुए। जहां तक विपुल गोयल की बात आ जाती है तो विपुल गोयल के साथ में हालांकि कैंडिडेट विपुल गोयल सबसे बेहतरीन कैंडिडेट साबित हो सकते हैं अब भी, लेकिन उनके साथ जो विपुल गोयल का जो ड्रॉबैक है, उनके साथ प्रॉब्लम ये है कि एक तो कृष्णपाल गुर्जर उनको सपोर्ट नहीं करते, कृष्णपाल गुर्जर नहीं चाहेंगे कि विपुल गोयल आगे आए। दूसरी बात, उनको मनोहर लाल का भी वो साथ नहीं मिल सकता जो 2014 में मिल गया था। और सबसे प्रमुख बात यह है कि विपुल गोयल के चुनाव यानी कि 2019 में टिकट ना मिलने के बाद उनकी कोई गंभीर सक्रियता नहीं रही फरीदाबाद विधानसभा के अंदर। जो उनका वर्कर्स हुआ करते थे, क्योंकि जब नेता नहीं होंगे, जब सेनापति नहीं होगा तो फिर सेना छिन्न भिन्न हो जाएगी। विपुल गोयल यहाँ पर सक्रिय कम रहे, इसलिए उनके समर्थक, उनके कार्यकर्ताओं के अंदर भी वो बुलंद और जोश नहीं रहा होगा। हालांकि आजकल विपुल गोयल के इश्तेहार, तमाम पर्चे, पोस्टर दिख सकते हैं। विपुल गोयल का फैसला क्या हो सकता है, मैं आपको एक वीडियो और शेयर करूंगा, आपको बताऊंगा जरूर। लेकिन फरीदाबाद की अगर बात करें तो यहां पर आप मान करके चलें कि टिकट की दौड़ जो बीजेपी की है वो नरेंद्र गुप्ता और अजय गौड़ के बीच में आकर सिमटती दिखाई पड़ती है।
और इसमें भी अगर देखें तो अजय गौड़ नंबर वन हो सकते हैं और नंबर टू नरेंद्र गुप्ता हो सकते हैं। और या फिर आप ये कह सकते हैं कि नरेंद्र गुप्ता नंबर वन और नंबर टू अजय गौड़। अगली विधानसभा की बात करें तो फिर फरीदाबाद एनआईटी। फरीदाबाद एनआईटी पिछले विधानसभा चुनाव में यानी कि तीन चुनाव नौ, चौदह, उन्नीस तीनों बीजेपी हार गई। इस चुनाव में यहां पर भी नाम चला था देवेंद्र चौधरी का, आज भी नाम है। देवेंद्र चौधरी का नाम फरीदाबाद एनआईटी सीट पर अब भी लिया जा रहा है। देवेंद्र चौधरी को फरीदाबाद एनआईटी में भी मजबूत कैंडिडेट माना जा रहा है। लेकिन सबसे बड़ी बात यह है कि यहां पर एक तो ये महेंद्र प्रताप सिंह का गढ़ है। महेंद्र प्रताप सिंह का गढ़ यूं कहेंगे कि महेंद्र प्रताप का एरिया जो इनका पुराना विधानसभा का जुड़ाव काफ़ी रहा है। दूसरी बात, यहां से नगेंद्र भड़ाना जो विधायक थे 2014 में, हालांकि 19 में चुनाव हारे, 2009 में हारे, 14 में जीते, 19 में हारे। नगेंद्र भड़ाना भी भारतीय जनता पार्टी के दावेदार हैं। हालांकि आजकल जो उनका चुनाव प्रचार अभियान चल रहा है, मुझे फूल तो कम दिखाई पड़ता है, लेकिन नगेंद्र भड़ाना बीजेपी में है। तीसरी बात, यहाँ पर यहाँ भारतीय जनता पार्टी के और भी कई कार्यकर्ता हैं, सतीश फागना है, या अगर आप देखें तो चंद्र भाटिया हैं, ये कई नाम यहाँ पर और जुड़ते हैं। अब अगर यहाँ बात आ जाती है कि टिकट का दावेदार कैंडिडेट कौन हो, अगर देवेंद्र चौधरी को फरीदाबाद एनआईटी दिया जाता है बजाय तिगांव के, तो फिर देवेंद्र चौधरी से ज़्यादा मेहनत यहाँ पर कृष्णपाल गुर्जर को करनी पड़ेगी। और अगर देवेंद्र चौधरी को एनआईटी का टिकट मिलता है तो फिर कृष्णपाल गुर्जर फरीदाबाद की नौ विधानसभाओं में वो काम नहीं कर पाएंगे। इस लिहाज से समझा यह जाता है कि तिगांव के लिए वापस आ रहा हूं आपके पास कि बेटर कैंडिडेट देवेंद्र चौधरी और जो एनआईटी की सीट है यहां पर नगेंद्र भड़ाना या फिर सतीश फागना जो पार्षद हैं वो हो सकते हैं। अगर मैं आपसे बड़खल की बात करूं तो बड़खल विधानसभा सीट पर सीमा त्रिखा विधायक हैं लगातार दूसरी बार, लेकिन जो भारतीय जनता पार्टी के आंतरिक सूत्र बताते हैं कि सर्वे में सीमा त्रिखा को कमजोर बताया गया है। सीमा त्रिखा दो बार विधायक तो बन गई, लेकिन इस चुनाव में सीमा त्रिखा की जो स्थिति है वो बहुत अच्छी नहीं मानी जा रही। अगर भारतीय जनता पार्टी सीमा त्रिखा को रिप्लेस करती है तो फिर कैंडिडेट कौन? इस स्थिति में यहां पर धनेश अदलखा का नाम मजबूती से लिया जा रहा है। बताया जाता है कि धनेश अदलखा ने पूरे जो पिछला जो कार्यकाल चला है 2019 से 24 वाला, इस दौरान में यहाँ पर इंटरेस्ट भी काफ़ी लिया, उनके झंडे डंडे बिल्ले पोस्टर वोस्टर ये भी दिखाई देते हैं, और इसके साथ साथ धनेश अदलखा ने विकास कार्यों के अंदर भी काफ़ी काम किया। अगर चेहरा बदला जाता है तो फिर क्योंकि ये पंजाबी सीट है और धनेश अदलखा यहाँ पर मजबूत कैंडिडेट हो सकते हैं।
अगर मैं आपसे बात करता हूं इसके बाद बल्लभगढ़ विधानसभा की, तो बल्लभगढ़ विधानसभा में आप ये माने कि यहां पर मूलचंद शर्मा लगातार दूसरी बार विधायक है और आजकल प्रदेश सरकार में मंत्री हैं। मूलचंद शर्मा को भारतीय जनता पार्टी के जो आंतरिक सर्वे हुए, उन सर्वे में जो एकमात्र मंत्री हैं haryana के सबसे मजबूत माने जाने वाले, लेकिन बात वही आ जाती है कि बल्लभगढ़ की इस विधानसभा सीट पर मूलचंद शर्मा के साथ दो नाम और हैं, अजय गौड़ और विपुल गोयल। वो दोनों नेता जो फरीदाबाद 89 के दावेदार हैं। अगर अजय गौड़ को टिकट दे दिया जाता है फरीदाबाद में, तो फिर यहां शायद विपुल गोयल को टिकट दिया जाए, और अगर विपुल गोयल को टिकट दिया जाए तो फिर पंडित मूलचंद शर्मा को कहां भेजा जाए? उस स्थिति में क्या पंडित मूलचंद शर्मा पृथला से कैंडिडेट हों? लेकिन यह जरूर है कि जो बल्लभगढ़ की विधानसभा है, अगर मजबूत कैंडिडेट के रूप में माना जाए तो मजबूत कैंडिडेट के रूप में यहां पे सबसे पहले नाम मूलचंद शर्मा का आता है। हालांकि राजनीतिक सूत्र और भाजपा के इंटरनल लोग ये भी कहते हैं कि मूलचंद शर्मा पृथला में जाके भी मजबूत हो सकते हैं, लेकिन वहां टेकचंद शर्मा है भारतीय जनता पार्टी के बतौर कैंडिडेट। और ब्राह्मण नेताओं को कितने टिकट दिए जाएंगे, क्योंकि अगर अजय गौड़ फाइनल हो रहे हैं फरीदाबाद 89, तो फिर उस स्थिति में विपुल गोयल हो सकते हैं बल्लभगढ़ से कैंडिडेट। और उसके बाद में अगर यहां विपुल को टिकट नहीं मिलता तो फिर उस संभवतः यहां पर अजय गौड़ को लाया जाए। फिर क्योंकि अजय गौड़ प्राथमिकता पर हैं, जो मेरे आंतरिक सूत्र बता रहे हैं, अजय गौड़ भारतीय जनता पार्टी के कई नेताओं की नज़र में प्राथमिकता पर हैं और उनको कहा जा रहा है कि 2014 में भी अजय गौड़ कैंडिडेट थे, लेकिन उनको सेक्रीफाइस करने के लिए कहा गया, उन्होंने समझौता किया। हालांकि उनको राजनीतिक पद मिला, लेकिन विधायक बनना और राजनीतिक पद मिलना दोनों में बड़ा फर्क है। अगर इस सारे पांचों विधानसभाओं का, यानी कि जो मैंने आपसे पांच का पंच के नाम से जोड़ा था, अगर इस पर जोड़ करके चलें तो भारतीय जनता पार्टी के कैंडिडेट्स पर काफी निर्भर करेगा कि मुकाबला कैसा हो और भारतीय जनता पार्टी कितनी सीटें जीते। तो इस लिहाज से आप देखें तो तिगांव के लिए देवेंद्र चौधरी और राजेश नागर में से प्राथमिकता देवेंद्र चौधरी की। तीसरी अगर देखें फरीदाबाद एनआईटी तो नगेंद्र भड़ाना और सतीश, उनमें फिर प्राथमिकता नगेंद्र भड़ाना की। अगर चौथी सीट पर जाते हैं कि धनेश अदलखा या सीमा त्रिखा, तो फिर धनेश अदलखा आगे आते हैं। और अगर बल्लभगढ़ में आते हैं तो बल्लभगढ़ में मूलचंद, अजय गौड़ या विपुल गोयल। अगर अजय गौड़ 89 हो जाते हैं तो फिर यहाँ पर विपुल गोयल का नंबर लग सकता है। आपको क्या लगता है जो हमने बताया, क्या ये कैंडिडेट सटीक हो सकते हैं? अगर भारतीय जनता पार्टी के ये कैंडिडेट हैं और congress के जो मैंने आपको पांचों नाम बताए, तो फिर मुकाबला कैसा होगा? कमेंट्स बॉक्स में जरूर बताएं। जुड़े रहें हमारे साथ, देखते रहें Desh Rojana.
हमारे साथ जुड़े रहने के लिए सब्सक्राइब करें Desh Rojana के यूट्यूब चैनल को और नई वीडियो की नोटिफिकेशन पाने के लिए बेल आइकन जरूर दबाएं।
अगर आप ये वीडियो Facebook या इंस्टाग्राम पर देख रहे हैं तो पेज को लाइक और फॉलो ज़रूर करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें।